हेलो फ्रेंड्स सब्सक्राइब कीजिए मेरा यूट्यूब चैनल आरेश जियो 24 की लेटेस्ट अपडेट और ट्रेनिंग के लिए और नॉटिफिकेशन बेल और रक्षी है ताकि कोई भी यूसफिल वीडियो मिस ना हो हेलो फ्रेंड्स मैं आपका आपना कौशिक फ्रम गुजरात दोस्तों हाली में मैंने सेकंड लेवल एचिव किया है और अपने फर्स्ट लेवल पर डारेक्ट पांस मेंबर भी रेक अप्लेट हो चुके हैं तो बहुत सारे दोस्तों की फर्मा इस्थी कसर आपको छोड़ियो और वीडियो बनाएं तो सुचा चलो आज अपने फैमिली से रूब्रो हो जाते हैं और एक अच्छा सा वीडियो देने की कोशिश करता हूं मैं उनका पूछना है कि आप मतलब किस तरह से इस सेकंड लेवल एचिव किस तरह से आपको सक्सेस मिली आरेज़ियो ट्वेंटी रंजन जी का जिन्होंने मुझे इस कंसेप में जोइन करवाया और सबसे ज्यादा शुक्र कुछ आगू में अपनी टीम का अपने लीडर्स का जिन्होंने यह ठान लिया है कि वो आरेज़ियो से लाखों कड़ों रूपय कमाएंगे निश्चे कर लिया है मन में और लग ग मेरा यह वीडियो सबी आरेज़ियो यूजर्स के लिए एक मेसेज हैं मैं कुछ टीप्स दूंगा मतलब टीप्स तो कॉमन ही होती है किसी के हर सक्सेस्फुल परसन के अगर लाइफ में आप देखोगे तो यह सारी चीजे जो मैं बताने जारों कॉमन होती है तब ही वो इत सारी चीजे दिखाए देगी जो मैं आपको बताने जारों है ठीक है सबसे पहली बात जो हमारे एमद इस राजियो सर कहते हैं कि पोजिटिविटी पोजिटिवीटी ही इंसान को आगे बढ़ाती है जब तक इंसान पोजिटिव नहीं बनेगा उसके अंदर एक नेगटिव पॉजिटिव नेजर जिसका होगा जो पॉजिटिव थिंकिंग करेगा जो चीजों को पॉजिटिव देखेगा उनमें यह सारी चीजे अपने आप आएगी जो मैं बताने जा रहा हूं लेकिन पॉजिटिविटी फर्स्ट है एक इंग्लिस में कहा वात है फ्रेंड्स ओनली ओनली दोज वू केन सी दर इन्वीजिबल केंडू इंपॉसिबल मतलब वह लोग जो अद्रस्ट चीजों को देख पाते हैं वह असंभव को संभव कर पाते हैं बिल गेट्स को मालूम था कि आने वाला समय इंफर्मेशन टेक्नलोजी का है तो उन्होंने इंफर्मेशन टेक्नलोजी के बिजनेस में अपने आपको चौक दिया और आज माइक्रोसप्ट जैसी कंपनी से बिल गेट्स दुनिया के रिचेस्ट परसंट है उन्होंने अध्रेस्ट चीजों को देख लिया तिरू बैंबानी को मालूम था कि आने वाला टाइम पेट्रोकेमिक्रल्स का है तो रिलैंस जैसा बड़ा ग्रूप चायंड ग्रूप ओपन कर दिया और आज इंडिया में रिचेस्ट परसन है मुकेशंबानी टाटा को मालूम था कि आने वाला टाइम मैटल का है तो मेटल बिद्नेस ने अपने आपको जोग दिया मार्क जुकरबर को पता था कि आने वाला वक्त सोशल मीडिया का है तो फेस्बुक बना दिया आइड अर्निंग जो कि आप आरज जी यो एप से कर रहे हो ओनलाइन शॉपिंग ओनलाइन रिचाज ओनलाइज एड व्यू तो हम लोगों ने इन चीजों को देख लिया है अभी से जो आज वर्क कर रहे आरज जी ओ में और वर्क कैसे करना है सबसे पहले पोजिटिवली कि आरज जी आपके पास आता है तो उसको पोजिटिवली देखे कि इस मैं ऐसा मुझ सोचे के पैसा मिलेगा के नहीं टीम बनेगी के नहीं क्या होगा जैसे ही जोइन किया सबसे पहले अपने आईड कि अक्टिव कर लिया और वर्क स्टार्ट कर दिया और आज हम इस लेव पैसे कमाने के लिए सिखना ही पड़ाइगा हम जॉब के लिए 15-17 साल पड़ाय करते हैं सिखने हैं फिरम को जॉब मिलती है तो 15-17 साल सिखने के बाद अगर 15-20,000 की जॉब मिलती है तो यहां अगर आपने एक मेना भी सिख लिया ना तो आपकी लाइब सेट हो जाएगी के साथ लर्निंग बहुत जरूरी है मैंने आरेज जोईन किया मैंने कभी बहुत रेर केस्में अपने अपलाइन को डिश्टक किया होगा सारी चीजे जो मुझे शेयर करते हैं यूटूब वीडियो और यह पोस्ट वो देखता था मैं और यसे देखते देखते में सीख गय क्या आज लागों करोड़ आने लगेंगे नहीं पोजिटिवीटी के साथ अपने लर्निंग किया अब पेश्टन्स चाहिए कि एक दिन में कुछ नहीं होगा ठीक है जो भी सक्सेस्फुल परसन है आप देख लो बिल गेट से लेके माग जूकर गटक तिरूबैंबनी अमिताब बच्चन सचीन चैनल लुकर में दसी दोनी विराट कोली किसी का भी एक्जमपल ले लोगों उनके सक्सेस के पिछ एक बहुत बड़ी जर्नी होती है रातो रात कोई नहीं बनता मतलब कितनी पेशंस बहुत पेशंस जरूरी है आप लाज दस लोगो को प्लान दे आपका पेशंस लेवल होना नहीं है तीन चार मेने मेनको तीन चार मेनक के साथ को तो को डर्यच्टिविति के साथbes बढ़ोकी पैशंस के साथ वर्क करो और वो बी जो सफी बात बताने जा रहा हूं डिबीं स वर्क यह पीं कर आ Was आज तक पर आपनी बात को एक बी यहां से सक्सेस होने से दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं रोख सकती तो यह चार जीजे बहुत जरूरी है पोजिटिविटी पेशन्स लर्निंग और कंटिन्यूस वर्क तो सेक्सेस का सिर्फ यही फंडा है चाहे वो बिल गेट्स हो सचीन चेनल कर हो मार्क जुकरबर्ग हो या कोई भी परसन आप ले लो दुनिया का बिना संगर्ष के कुछ न बाइगरफी आप देखलो अब सचीन को एक सचीन टेंडर को एक रिपोर्टर क्वेश्चन किया कि आपकी सफलता का राज किया तो उन्होंने बताया कि जब तक मैं क्रिकेट खला तब तक ऐसा एक बी दिन नहीं गया कि मैं 6 बजे नेट प्रक्टिस नहीं कि हो मैंने तो उ कुछ किये बीना जय जय कार नहीं होती करना तो पड़ेगा फ्रेंड्स यह एक लाइफ चेंजिंग ऑपोचनिटी है आपको यह आपकी लाइफ चेंज कर सकती इसको हलके में बिलकुल मतलो आरजज़े ट्वेंटिफोर लाइफ चेंजिंग प्लेटफोर्म है अगर आपने इसको सिरियस्ली कर लिया तो डेफिनेटल आपकी यहां से लाइफ चेंज हो जाएगी तो अपनी सोच को बड़ा कर ओफेंड्स क्योंकि पेरों में मौच और छोटी सोच इंसान को कभी आगया नहीं बिढ़ने देती तो इसको हलके में बिलकुल ना ले सोची है समझे और स सिंपल सा काम है सिर्फ वाट्षप जैसे सोचल मीडिया का यूज करके ही तो आप अन कर सकते हो हम अब आज तक फेस्बुक वाट्षप का यूज करते हैं लेकिन उससे में कभी को इंकम नहीं हुए आप अगर आरेस जीयो का प्रमोशन करोगे फेस्बुक सोचल मीडिया व 2019 में नवेंबर 2019 में मैंने फर्स लेवले अचीव किया और फेबुरारी 2020 में सेकंड लेवले अचीव किया अगर हम कर सकते हो तो आप क्यों नहीं कर सकते हैं सिर्फ हमारे दिखाए कि रस तब आपको चलना है करके देखिए आपको डेफिनेटी रिजल्ट मिलेगा और फिर के साथ लर्न करते हुए पेशन्स के साथ कंटिनियूस वर्क करना है फिर देखिए आपको कितने सक्संद मिलते हैं जय हिन भारत माता की जय मा तुझे सलाम